Do subscribe and don't forget to press the bell icon to get instant notifications.
नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं राधिका आप सभी का Fun & Learn में स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए इलेक्शन से रिलेटेड कुछ छोटी छोटी चीज़ों पर सवाल लेकर आई हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मेरा सबसे पहला सवाल है कि इलेक्शंस में यूज़ किए जाने वाली इंक कहाँ बनती है? जरा सोचिए। दोस्तों, इसका जवाब है Mysore painting and varnishing limited. ये एकमात्र कंपनी है जो इलेक्शंस में यूज होने वाली इंक बनाती है। दोस्तों, मेरा अगला सवाल है कि इंडिया में मिनिमम एज क्या है वोट करने के लिए, यानी कि एक इंसान की उम्र कितनी होनी चाहिए वोट डालने के लिए? दोस्तों, इसका जवाब है 18 साल, यानी 18 इयर्स। दोस्तों, मेरा अगला सवाल है कि ऐसी कौन सी जगह है जहां पर सिर्फ एक इंसान के लिए वोटिंग बूथ लगाया जाता है? जरा सोचिए। दोस्तों, इसका जवाब है गुजरात के गिर फॉरेस्ट। यहाँ पर महंत भगत दास के लिए हर इलेक्शंस में वोटिंग बूथ लगाया जाता है। दोस्तों, मेरा अगला सवाल है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन सबसे पहले कब और कहाँ यूज की गई थी? जरा सोचिए। दोस्तों, इसका जवाब है 1982 और सबसे पहले ये केरला में यूज की गई थी। दोस्तों, मेरा अगला सवाल है कि एक ईवीएम मशीन एक बारी में कितने वोट रिसीव कर सकती है? जरा सोचिए, दिमाग पे जोर डालिए। दोस्तों, इसका जवाब है 3840 वोट्स। एक बारी में ईवीएम 3840 वोट्स ले सकती है। तो दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपके पास भी इलेक्शन से रिलेटेड कुछ छोटे छोटे फैक्ट्स या क्वेश्चंस हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर शेयर कर सकते हैं। मैं अपनी अगली वीडियो में आपके नाम के साथ उन क्वेश्चंस को सबके साथ शेयर करूंगी। और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मेरी अगली वीडियो तक के लिए बाय बाय।